हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप अपने redmi या फिर mi के किसी भी mobile phone में आप स्क्रीन का टाइम आउट कैसे आप सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि स्क्रीन का टाइम आउट किसे कहा जाता है। जैसे कि जब आप स्क्रीन पर रहते हैं और यहाँ पे स्क्रीन चालू रख के छोड़ देते हैं तो खुद ब खुद ये कुछ टाइम के बाद ये ऑफ हो जाती है, स्क्रीन लॉक हो जाती है। तो उसको आप कैसे आप सेट कर सकते हैं, यानी कि उसका टाइम कैसे आप बढ़ा सकते हैं या फिर उसका टाइम कैसे आप कम करके तो रख सकते हैं, आज की वीडियो में सीखेंगे। तो screen timeout इसी को कहा जाता है। तो चलिए वीडियो को देखते हैं और सीखते हैं कि कैसे हम screen timeout को सेट करेंगे mi या redmi mobile में। तो उसके लिए क्या करना है, आपको अपने mobile phone की सेटिंग्स को ओपन करना है। तो ये रहा मेरा सेटिंग्स, आप अपने mobile phone की सेटिंग्स ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूँ, इसमें आपको दो मेथड यानी कि दो तरीका है, यानी कि screen timeout सेट करने का। तो अगर आपका पहला तरीका अगर आपके mobile में काम नहीं करता है तो दूसरा तरीका आपके mobile में हंड्रेड परसेंट काम करेगा। तो चलिए नीचे चलेंगे। नीचे चलने के बाद यहाँ पे एक आपको ऑप्शन मिलता होगा डिस्प्ले लिखा हुआ, ये देखिए डिस्प्ले। तो कई कई mobile में क्या होता है कि ये डिस्प्ले के अंदर जब आप जाएंगे और जाने के बाद नीचे जाना है, नीचे जाने के बाद सबसे लास्ट में आपको लॉक स्क्रीन लिखा हुआ है, यहाँ पे कंट्रोल सेंटर के नीचे लॉक स्क्रीन, तो इसमें क्लिक करना है। और यहाँ पे स्लीप का ऑप्शन फर्स्ट में ही आपको दिया हुआ है, इसमें आपको क्लिक करेंगे। जैसे हमने क्लिक किया, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि, कि कितने टाइम तक आपको स्क्रीन जो डिस्प्ले है वो चालू रहना चाहिए। तो यहाँ पे पंद्रह सेकंड के बाद आपका डिस्प्ले ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा, या फिर तीस सेकंड के बाद, एक मिनट के बाद, या आप दस मिनट, या फिर नेवर, कभी नहीं। अगर आप कभी नहीं के क्लिक करेंगे तो आपको mobile के स्क्रीन पे लाइट हमेशा जलता रहेगा, ये लॉक नहीं होगा। ओके, तो हमने टेन मिनट यहाँ पे सेट करके रखा है। इस तरीके से आप चाहें ज़्यादा कम तो उसके हिसाब से आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आपका ये सेटिंग्स अगर आपको नहीं मिल रहा है, यानी कि डिस्प्ले के अंदर आपको सेटिंग्स नहीं है, तो आपको क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन है, इसमें आप क्लिक कर लेंगे। इसमें आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। फिर आपको नीचे जाना है, इसमें भी आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन है, इसमें क्लिक करेंगे। फर्स्ट में स्लीप का ऑप्शन है, यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जितना टाइम आपको स्क्रीन पे रहना है, लाइट जलते रहना है, वो सेट करेंगे। उसके बाद डन करेंगे। फाइव मिनट्स, तो हमने फाइव मिनट सेट कर दिया। अब यहाँ पे टेन मिनट, तो टेन मिनट सेट हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से अपने स्क्रीन के टाइम आउट लाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, टाइम को सेट करके सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।